तो कहानी की शिरुवात बेकी नाम की एक लड़की को दिखाते हुए होती है जो अपनी कार से पनी काम पर जा रही होती है बेकी चैट्विक सिटी के एक रेस्टोरेंट में काम करती थी कुछ दिर बाद वो रेस्टोरेंट पहुँच जाती है और अपनी कार को पारकिंग एर कि कल रात किसी ने में डूर खुला छोड़ दिया था जिसकी वज़े से किसी ने मेरे 1000 डॉलर चुरा लिये हैं। ने खुला छोड़ा था और मैं इस बात को सेंडरा को नहीं बताना चाहती थी क्योंकि इससे केविन की जॉब चली जाएगी। इसने अपनी आँखों से आपके पर से पैसे चुराते देखा है। इतना कहकर डैनियल सेंडरा को कहता है कि मेरे पास इन्विस्टिगेशन करने के लिए पुलिस की एक बड़ी टीम है जो आपके रिस्टोरेंट पर आकर बेकी से इस बारे में पूश्टाच कर सकती है। लेक वो तुरंद बेकी के पास जाकर उसको रिस्टोरेंट के बेक साइड ले जाती है और उसे इस बारे में सब कुछ बता कर डैनियल को फोन लगा कर बेकी की दैनियल से बात करवाती है। फोन पर बेकी बेकी के परस की तलाशी लेनी होगी। मारे पर्स से मुझे मेरे पैसे मिले तो मैं तुम्हें अभी के अभी नौकरी से निकाल दूंगी Allah हाँ पर सेंडरा बेकी के पर्स को चेक करती है लेकिन उसे कुछ भी sack को कि एक रwsक्रॡ southeast जिस पर डैनियल उसे कहता है कि बेकी को रेस्टोरेंट में ही पकड़ कर रखो। साथ ही वो सेंडरा को ये भी कहता है कि आपको मेरी फोन कॉल पर ही मदद करनी होगी। ये सुनकर डैनियल बेकी को दो आप्शन देता है। पहला ये कि बेकी को चोरी के जुर में जेल जाना होगा और दूसरा ये कि बेकी को अपने सारे कपड़े उतार कर सेंडरा को उसकी तलाशी लेने देनी होगी। से पूछती है कि क्या वो किसी फोन बूट से बात कर रहा है या फिर वो किसी तरीके से उन्हें देख रहा है। सेंडरा की इस बात का डैनियल कोई जबाब नहीं देता और सेंडरा भी मन ही मन डरी हुई थी। और सेंडरा बेकी के सारे कपड़ों को चेक करती है लेकिन उसे कुछ नहीं मिलता। इसके बारे में वो डैनियल को बताती है। मजबूरी में बेकी को अपने अंडर गामेंस भी उतारने पड़ते हैं और वो पूरी तरह से नूट हो जाती है। लेकिन वहाँ खड़ी माटी को ये देखकर बेकी पर बहुत दया आती है इसलिए वो एक अपरान उठाकर बेकी को पहनने को देती है। वहीं डैनील सेंड्रा को कहता है कि आपके रेस्टोरेंट के बाहर एक कार कुड़ी है जिसमें आपको बेकी के सारे कपड़े रखने होंगे जिनें मैं बाद में अच्छे से चेक करूँगा। बेकी के अपने काम पर चाना है वरना हमारा धंदा चौपट हो जाएगा। इस पर डैनियल कहता है कि ठीक है आप अपने काम पर चले जाओ लेकिन बेकी पर नज़र रखने के लिए किसी आदमी को बुला लो उसकी इस बात को मान कर सेंडरा केविन के पास जाकर उसे इस बारे में सब कुछ बता कर उसे अपने साथ रेस्टरॉंट के बैक साइड ले आ सकती वहीं डैनियल केविन से कहता है कि तुम्हें बेकी की तलाशी लेनी होगी इससे सुनकर तो केविन को और जादा गुसा आ जाता है और वो कहता है कि तुमने बेकी के सारे कपड़े उतरवा दिये हैं और अब भी तुम उसकी तलाशी लेनी है जिस पर डैनियल केविन स वो सेंडरा से कहता है कि सौरी इस मामले में मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता। सेंडरा डैनियल से बात करती है जहां डैनियल उसे बताता है कि केविन बैकी पर नज़र रखने के लिए सही आदमी नहीं है। डैनियल सेंडरा से पूछता है कि आप किसी ऐसे आदमी को जानती हो जो बेकी पर अच्छे से नज़र रख सके। जिसके जवाब में सेंडरा उसको अपने मंगीतर के बारे में बताती है। डैनियल कहता है कि आपको अपने मंगीतर को इस काम में उनकी मदद करने के लिए बुलाना होगा। सेंडरा को काफी अजीव लगता है लेकिन वो बिना कुछ सोचे समझे अपने मंगीतर जिसका नाम वान था उसे रेस्टोरेंट में बेकी पर नज़र रखने के लिए बुला लेती है। से बात करवाओ। डैनियल बेकी से कहता है कि अगर तुम्हें जेल जाने से बचना है तो तुम्हें वही करना होगा जो वैन तुमसे कहेगा। आखिरकार बेकी ऐसा करने पर मचपूर हो जाती है और वैन के सामने ही अपना अपरान उतार कर फिर से पूरी तरह से न्यूट हो जाती है। बेकी के बाड़ी पार्स कितने बड़े हैं जिस पर वैन कोई जबाब नहीं देता तब ही डैनियल वैन को कहता है कि वो ऐसा इसलिए कर रहा है क्योंकि जस आदमी ने बेकी को चोरी करते देखा था उसने बेकी के चेस पर कुछ निशान देखे थे इसलिए तुम्हें उन अवाची का पता लगाना है वही डैनियल यू को वण की आवाद से आईडिया हो जाता है कि वो नशे की हालत मे है इसलिए वो वण को कहता है टुम्हें बेकी को चंप करने के हुगा जिससे चोरी किये गए पैसे उसके प्राइवेट पार्स से नीचे गर जाएंगे वहीं कहने पर बेकी नगन हालत में ही जम्प करने लगती है और जब कोई पैसे बाहर नहीं निकलते तो डैनियल वान से कहता है कि तुम्हें बेकी के प्राइवेट पार्ट को खुद ही चेक करना होगा वेन अब बेकी से काफी अट्रैक्ट हो चुका था इसलिए वो बेकी के प्रा उनके पास ही आ रही थी लेकिन इससे पहले कि वान को ऐसा करते देख पाती वो रुख जाते हैं लेकिन सेंडरा को वान पर शक होता है इसलिए वो उससे पूछती है कि तुम क्या कर रहे थे जिसके जवाब में वान उसे कुछ नहीं बताता जिससे सेंडरा डैनियल से बात ही प्यार से बात करता है जिससे कि वो उस पर शक्त ना करे इसके बाद सेंडरा को लगता है कि सब कुछ ठीक है जिससे वो फिर से वापस अपने काम पर चली जाती है सेंडरा के जाते ही डैनियल वान को कहता है कि तुम बेकी के बैक साइड में थपड मारो वान ऐसा ही करता है वो बेकी को थपड़ मानने लगता है जिससे बेकी को काफी स्वादा पेन होता है डैनिल बेकी से कहता है कि तुम्हे एक और काम करना होOMEगा जिसके बाद तुम आज़ाद होजाओगी और मैं तुम पर उसके बाद कोई और कारवाई नहीं करूँगा डैनियल कहता है कि तुम्हें वान के साथ इंटिमेट होकर उसे पूरी तरह से खुश करना होगा ये सुनकर बेकी पहले तो हिचकिचाती है लेकिन अब उसे इस सबसे आजाद होना था इसलिए वो इस खनोने काम को करने के लिए तैयार हो जाती है कुछ टाइम के बाद सेंडरा उन दोनों के लिए खाना लेकर आती है जहां वो देखती है कि बेकी और वैन दोनों चुपचा बैठे हैं जिसका मतलब कि वान बेकी के साथ इंटिमेट हो चुका था और अब रात भी हो चुकी थी वान अपने के पर शर्मिनदा था और अब उसका नशा भी काफी उतर चुका था वो बेकी से नजर नहीं मिला पा रहा था सेंडरा को ये देखकर कुछ बीस समझ नहीं आता कि वहां आखिर क्या हुआ है तब सेंडरा डैनियल से कॉल पर बात करती है अब उसे अपने किये पर पश्टाबा हो रहा है वहीं दूसी तरफ रेस्टोरेंट में सेंडरा का एक दोस उससे मिलने आता है उसे देखकर सेंडरा काफी खुश होती है वहीं रेस्टोरेंट की बैक साइड में बेकी देखती है और उसे बैक साइड बेकी की निगरानी के लिए छोड़ कर अपने काम पर वापस आ जाती है जिसके बाद डैनियल जब हेरोल्ड से बात करता है तो हेरोल्ड को वॉन ने जो बेकी के साथ किया था वो सब कुछ बता देता है और फिर हेरोल्ड को भी कहता है एक तो में भी बेकी के साथ इंटीबेट होना होगा ये सब सुनकर हेरॉल्ड तुरंट सेंडरा के पास चाकर उसे ये सब कुछ बताता है कि डैनियल ने वॉन से बेकी के साथ क्या करवाया और अब वो मुझे से भी बेकी के साथ ऐसा ही करने को बोल रहा है इतना सुनते ही सिंडरा को अब यकीन हो जाता है कि डैनियल कोई पुलिस ऑफिसर नहीं है वो तुरंट पुलिस को कॉल करके उनको इस सब घटना के बारे में बताकर वहां बुला लेती है पुलिस सबसे सवाल जवाब करती है और जब पुलिस बेकी से पूछती है कि तुमने डैनियल को ऐसा करने से मना क्यों नहीं किया तो बेकी कहती है कि मैं बहुत डर गई थी और मैं इस सब मैटर से आजाद होना चाहती थी अब इसके बाद पुलिस की इन्वेस्टिकेशन शिरू होती है वो अलग-अलग शहरों में कॉल करते हैं जहां से उन्हें पता चलता है कि ऐसी घटना पहले भी जगों पर घट चुकी है वहीं पुलिस को डैनियल के नंबर से उसकी लोकेशन का पता चल जाता है जहां जाने पर उन्हें पता चलता है कि डैनियल असल में एक टेली मारकेटर था और वो उसे इस चुर्म की सजा देने के लिए पकड़ लेते हैं वहीं हम बेकी को देखते हैं जो अपने साथ हुई बदसलूकी के लिए सेंडरा पर कोट में केस कर देती है और कानुनी करवाई के बाद सेंडरा को उसकी जौब से निकाल दिया जाता है और साथ ही उसे एक पाइन भी लगाया जाता है कुछ दिनों बाद सेंडरा का इंटरव्यू लिया जाता है जिसमें वो खुद को निर्दोश थाविद करने की बहुत कोशश करती है वो कहती है कि मुझे नहीं पता था कि डैनियल एक फेक पलिस आफिसर बन कर उन से बात कर रहा था वो बताती है कि मैं अपने रिस्टोरेंट की बदनामी को बचाने के लिए डैनियल से फोन पर ही इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश कर रही थी इसी के साथ ये मुवी यहीं पर खत्म हो जाती है